आपका इस वीडियो में स्वागत है आज हम वियोजन या अपगटन अभीक्रिया Decomposition Reaction का अध्ययन करेंगे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं अभीक्रियाओं के कई प्रकार होते हैं और वियोजन या अपगटन भी अभीक्रिया का एक प्रकार है आएए इसका अध्ययन करें। वियोजन अभीकरिया में जैसा की नाम से ही स्पश्ठ हो रहा है की किसी यौगिक या अभीकर्मक का वियोजन या अबगटन हो रहा है। सरल भाषा में कहें तो एक बड़े पदार्थ का छोटे छोटे पदार्थों में तूटना ही वियोजन, डीकॉम्पोजिशन है. वो रासायनिक अभी क्रिया जिसमें एकल अभी कर्मक तूटकर छोटे छोटे उत्पाद प्रदान करता है वियोजन या अब गटन अभी क्रिया डीकॉम्पोजिशन रियाक्शन कहलाती है. आए वियोजन अभी क्रिया को एक उदाहरन के माधिहं से समझते हैं. एक शुष को परखनली में दो ग्राम फेरस सलफेट क्रिस्टल लीजिए. फेरस सलफेट के क्रिस्टल के रंग पर ध्यान दीजिए. परखनली को बर्नर या स्पिरिट लैम की ज्वाला पर गरम कीजिए. गरम करने के पश्चाहत क्रिस्टल का रंग देखिए. क्या आप देख सकते हैं कि फेरस सलफेट के हरे रंग में परिवर्तन हुआ है? जी हाँ, क्रिस्टल का रंग हरे से सफेध हो गया है. और साथ ही सलफर के देहन से उत्प उस अभी लक्षनिक विशिष्ट गंध को भी आप सूंग सकते हैं. यदि इसे और तेज गरम किया जाए तो आप देखेंगे इसका रंग भूरे काले में परिवर्तित हो जाएगा. अतहा हम कह सकते हैं फेरस सलफेट क्रिस्टल अब घटित होकर फेरिक ऑक्साइड जिसका रंग भूरा है. सलफर डायोक्साइड और सलफर ट्रायोक्साइड बना रहा है. तो दोस्तों ये वियोजन अभी क्रिया का उधारन कैसे हैं? क्योंकि एक अभी करमक फेरस सलफेट वियोजित होकर फेरिक ऑक्साइड, सलफर डायोक्साइड और सलफर ट्रायोक्साइड बन फेरस सल्फेट, FeSO4 अब घटित होकर छोटे-छोटे पदार्थ जैसे फेरिक ओक्साइड, Fe2O3, सल्फर डायोक्साइड, SO2 और सल्फर ट्रायोक्साइड, SO3 बनाता है। ये अब घटन या वियोजन का उदाहरण है। फेरस सल्फेट गरम करने पर फेरस सल्फेट क्रिस्टल जल त्याग देता है और इसलिए क्रिस्टल के रंग में परिवर्थन आता है। इसके उपरांत ये फेरिक ओक्साइड, सल्फर डायोक्साइड तथा सल्फर ट्रायोक्साइड में वियोजित हो जाता है। फेरिक ओक्साइड ठोस है जबकि सल्फर डायोक्साइड तथा सल्फर ट्रायोक्साइड गैस हैं। है ना ये रोचक। आए वियोजन अभीक्रिया के एक और उदाहरण का अधियन करते हैं। उश्मा देने पर कैल्शियम काबुनेट का कैल्शियम ओक्साइड तथा कार्बन डायोक्साइड में वियोजित होना एक प्रमुख वियोजन अभीक्रिया है जिसका उप्योग विभिन्न उद्योगों में होता है। काल्शियम उक्साइड को चूना या बुजा हुआ चूना कहते हैं। इसके अनेक उप्योगों में से एक उप्योग सिमेंट के निर्माण में होता है। उश्मा के द्वारा की गई वियोजन अभिक्रिया को उश्मीय वियोजन, थर्मल डीकॉंपोजिशन कहते हैं। आईए वियोजन अभिक्रिया के एक और उदाहरन का अध्ययन करें। एक परक नली में दो ग्राम लेड नाइट्रेट का चूर्ण लीजिए। चिम्टे में परक नली को पकड़कर जुआला के उपर रखकर इसे गर्म कीजिए। आप देखेंगे कि भूरे रंग का धुआ उ लेड उक्साइड, नाइट्रोजन डायोक्साइड और ओकसिजिन में वियोजेत हो जाता है। दोस्तों आईए एक और रोचक वियोजन अभिक्रिया का अध्ययन करती हैं। जो है जल का वैद्यूत अबगटन। जी हाँ दोस्तों जल को हाइड्रोजिन और ओकसिजिन में अब घटित किया जा सकता है जल में विद्युद्धारा प्रवाहित करने से वो हाइड्रोजिन H2 और ऑक्सिजिन O2 में वियोजित हो जाता है इस अभीक्रिया को हम इस तरह से दर्शा सकते हैं सिल्वर क्लोराइड का अब घटन एक वियोजिन अभीक्रिया का उदारण है ये अभीक्रिया करने के लिए एक चाइना डिश में दो ग्राम सिल्वर क्लोराइड लीजिए इसका रंग क्या है इस चाइना डिश को थोड़ी देर के लिए सूर्य के प्रकाश में रख दीजिए आप देखेंगे कि सूर्य के प्रकाश में शुवेत रंग का सिल्वर क्लोराइड धूसर ग्रे रंग का हो जाता है प्रकाश की उपस्थिती में सिल्वर क्लोराइड का सिल्वर तथा क्लोरी में वियोजन के कारण ऐसा होता है इस अभिक्रिया को हम इस तरह लिख सकते हैं ठीक इसी प्रकार सिल्वर ब्रोमाइड भी सूर्य के प्रकाश में सिल्वर और ब्रोमीन में वियोजित हो जाता है उपर दी गई अभिक्रियाएं शाम श्वेत फोटोग्रुफी में प्रयोग की जाती है अतहा हमने देखा कि वियोजन अभिक्रिया में अभिकारक के तोड़ने के लिए उस्मा, प्रकाश या विद्युत की आवश्यक्ता होती है जिन अभिक्रियाओं में उर्जा अवशेशित होती है उन्हें हम उश्मा शोशी अभिक्रिया एंडो थर्मिक रियाक्शन कहते हैं उर्जा का अवशोशन प्रतिक्रियाशील पदार्थ में मौजूद बंधनों को तोड़ता है जिसके कारण प्रतिक्रियाशील पदार्थ उत्पादों में विग्टिद होते हैं तो दोस्तों आज हमने वियोजन अभीक्रिया डीकॉंपोजिशन रियाक्षन का अध्ययन किया. अगले विडियो में अभीक्रिया अगले विडियो में अभीक्रिया.